Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Cambridge Educational Institute Lahore. Today's topic is very much important for those students who have just joined us. अंग्रेज़ी और यहाँ भी अंग्रेज़ी, ये अंग्रेज़ी क्यों लिखी है अब ये देखिए, जिसको नहीं आती वो क्या करे और जिसको आती है वो क्या करे। चलें वीडियो की तरफ, डायरेक्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। अब आप तकरीबन किसी हद तक कैम्ब्रिज से फेमिलियर हो चुके हैं। हमारा आज का टॉपिक है इट और देयर। यहाँ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैंने जब बच्चों को उनको चेक कर रहा था तो मुझे वो बहुत सी ऐसी चीज़ें नज़र आई जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनके ऊपर वो फॉल्ट करते हैं। स्किप बहुत जल्दी जल्दी चीज़ें स्किप करूँगा, जल्दी जल्दी समझाने की कोशिश करूँगा, डायरेक्ट टॉपिक के ऊपर मैं इसलिए आया हूँ। यहाँ अगर आप देखते हैं तो मैंने यहाँ लेफ्ट साइड पे इट लिखा हुआ है और नीचे यहाँ देयर है। अब इट क्यों है? इट बाज़ औक़ात बच्चे क्या करते हैं, जानवर के साथ या किसी चीज़ के साथ लगा दिया, लेकिन वक्त के इजहार के साथ वो नहीं लगाते उसे। It's four o'clock, it's evening, it's something like that. आगे आगे आपको सारी इसकी एग्जाम्पल्स और सारी चीज़ें के साथ ये पूरा क्लियर आपको मंजर कर दूंगा मैं। अब देखें देयर, वो क्या करते हैं, देयर का इस्तेमाल के लिए ऐसे ही है, ये ऐसे बिल्कुल नहीं है। देयर का इस्तेमाल आपने कैसे करना होता है, देयर का इस्तेमाल करते वक्त आप उसमें, जब आप देयर का इस्तेमाल करते हैं तो फिर आप उसमें मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप मद्देनज़र रखते हैं, जो मैंने यहाँ लिखी हैं। अब कोई चीज़ वहाँ किसी जगह पे पड़ी हुई है या कोई चीज़ किसी जगह पे नहीं पड़ी हुई तो फिर हम देयर का इस्तेमाल करते हैं। आगे चलें, अब मेन पॉइंट्स हेयर आपने यहाँ there are some points that are supposed to be understood by the newcomer who is coming, just coming in our Cambridge Educational Institute. आसान जुबान में अगर हम देखें तो हमने यहाँ इस पूरे लेक्चर के अंदर इसके कुछ जो सीरीज हैं जिसमें इट है, देयर है, दिस है, दीज और दैट और दो, ये बेसिक उन बच्चों के लिए है जिन्होंने जस्ट अभी हमें हाई स्कूल को ज्वाइन करना। अब यहां एक चीज देखें, इट इस सेंटेंस के अंदर who is it at the door, इसका तर्जमा क्या होगा? कौन है एट द डोर, दरवाजे पर। इट इसके लिए इस्तेमाल हुआ है कि हमें इंफॉर्मेशन नहीं है कि वो बंदा है, औरत है, क्या है, किसके लिए है वो, दरवाजे पर कौन है। अगला सेंटेंस देखें, इट्स इवनिंग। मैंने आपको यहां बताया कि जब भी आपने एक वक्त का इजहार किया या आपने कोई टाइम का स्पेसिफिकली किया तो आपने वर्ड क्या इस्तेमाल किया, इट। आगे चलें, अब ये इट भी हो सकता है और दिस भी हो सकता है। अगर वो करीब है आपके बिल्कुल करीब है तो फिर आप उसे दिस इज़ पाउंड भी कह सकते हैं। और अगर ये आपने बताना है कि किसी घर में या किसी जगह पे या किसी इस होटल के अंदर वो पाउंड है तो फिर आप क्या बताएंगे? इट्स अ पाउंड। आगे नेक्स्ट देखें, there are five glasses on a table, मतलब पांच ग्लास मौजूद हैं टेबल के ऊपर। तो तर्जमा ऐसा नहीं होगा, तर्जमा बिल्कुल उसका थोड़ा सा डिफरेंट होगा, मेज पर पांच गिलास पड़े हैं। नेक्स्ट आगे देखें, it's not good to tell a lie. अब यहां इट का मतलब है कि स्पेसिफिकली उसने कोई एक चीज आपको या अखलाकी कदर बताने की कोशिश की है, वो अखलाकी कदर क्या है? झूठ बोलना अच्छी बात नहीं है। आगे चलें, there are many lions in the forest. अब यहां देयर का इस्तेमाल और फिर लाइंस और फिर फॉरेस्ट, इसका मतलब है उसने बताया है कि जंगल में जिस चीज की मौजूदगी है, जंगल में जो चीज मौजूद है या किस किस जानवर की जंगल में मौजूदगी है, दैट इज शेर। अब तर्जमा करते वक्त आप याद रखिए, या तो वहां भी कर सकते हैं या स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा जंगल में शेर हैं। नेक्स्ट देखें, अब यहां उसने there is no doctor in the hospital, आपको सेंटेंस यहां नजर आ रहा है there is no doctor in the hospital. इसने उस मंजर कशी की है, कौन सी मंजर कशी की है कि हॉस्पिटल में कोई एक हॉस्पिटल है, उस हॉस्पिटल में डॉक्टर मौजूद नहीं है, अस्पताल में कोई डॉक्टर। अच्छा, ये थोड़ी सी यहाँ गलती है, यहाँ इज लिखा हुआ है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, और यहाँ था लिखा हुआ है, तो फिर क्या हो गया, there was no doctor in the hospital. Next, इस स्कूल में, बल्कि आप खुद करें इसे, इस स्कूल में चालीस असातिज़ा हैं, इस स्कूल में चालीस असातिज़ा, चालीस भी असातिज़ा भी और स्कूल भी, तो क्या बनेगा, there are forty teachers in this school. एक आदमी तारीकी में खड़ा है, यहां मैंने वहां भी लिखा है या वहां एक आदमी तारीकी में खड़ा है, तो a man is standing there in the dark. So let's practice, कुछ प्रैक्टिस करेंगे उर्दू और अंग्रेजी के वक्त, तो फिर आपको इसका पता चल जाएगा। सारे वही सेंटेंसेस हैं, इनकी प्रैक्टिस कीजिएगा, फिर मुझे बताइएगा। और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये जानकर इसका थम्स अप करके या मेरी हौसला अफजाई के लिए। और पर्टिकुलरली बात याद रखिएगा, ये मेरा स्पेसिफिक टॉपिक सिर्फ हाई स्कूल के बच्चों के लिए था जिन्होंने अभी फ्रेशली स्कूल के अंदर आना है और बिल्कुल अंग्रेज़ी से उनका वास्ता पड़ना है। Thank you very much, thank you.